Corex के कई तरह के प्रिपरेशन मार्केट में उपलब्ध है। Corex L S, Corex D X, Corex T. इन सब के केमिकल कंपोजिशन अलग होते हैं, लेकिन Corex के जिस प्रिपरेशन से नशा होता है उसमें codine नामक एक पदार्थ होता है। ये मॉर्फिन यानी अफीम के ग्रुप का हिस्सा है। डॉक्टर्स इसे कफ, दर्द, बच्चे के डायरिया के लिए देते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट से हमें नींद आती है, थोड़ा नशा सा महसूस होता है, चक्कर भी आ सकता है। तो फिर इसकी लत कैसे लग जाती है? codine को अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में लिया जाए तो ये नशे का काम करता है। मान लीजिए किसी ने codine की पूरी बोतल पी ली तो ये हमारे दिमाग के रिवार्ड सेंटर को एक्टिवेट कर सकता है। इससे आपको खुशी का एहसास होता है, मज़ा आता है, इसलिए लोग इसे बार बार पीने लगते हैं और नशे के शिकार हो जाते हैं। इसे नशे के लिए इस्तेमाल करने वालों को ये मालूम होना चाहिए कि इसका शरीर पर क्या क्या असर पड़ रहा है। अगर आपको इसकी लत लग गई है तो इससे छुटकारा कैसे पाए, शरीर पर कैसा असर पड़ता है। अन्य अफीम पदार्थों की तरह codine का भी एक कैरेक्टर है जिसको मेडिकल टर्म्स में टॉलरेंस बोलते हैं, यानी समय के साथ नशे के अनुभव के लिए आपको इसकी ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा लेनी पड़ती है। इससे codine टॉक्सिसिटी के लक्षण दिखाई दे सकते हैं। एंजाइटी, डिप्रेशन या सामान्य से ज़्यादा नींद आना, भूख न लगना, वेट लॉस हो सकता है। लगातार सिर घूमना या मूड स्विंग्स की वजह से इंसान फोकस नहीं कर पाता, अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेशनशिप से दूर भागता है। ज़्यादा समय तक नशा करने से लंग इन्फेक्शन हो सकता है। धड़कनें बहुत तेज़ या बहुत धीमी हो सकती है। इसका दिमाग पर भी असर पड़ सकता है। ज़्यादा मात्रा में कफ सिरप पीने से आपको खुशी का एहसास होता है। जब कोई codine एडिक्ट इसे लेना बंद कर देता है तो क्या होता है? शुरू में सिर दर्द, उल्टी, पेट में दर्द, भूख न लगना, बाद में कई महीनों तक मानसिक बीमारियों के लक्षण दिखाई दे सकते हैं। लत छुड़ाना मुश्किल हो सकता है, हालांकि ये लत छुड़ाई जा सकती है। इसके लिए डॉक्टर्स है, मनोचिकित्सक एडिक्ट्स का इलाज करते हैं, ड्रग एडिक्शन सेंटर्स है। इसलिए अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जो बेवजह कफ सिरप पीता है तो उसे बताएं कि वह नशा कर रहा है। उसे बताएं कि नशे से छुटकारा पाना उसके लिए ज़रूरी है। साथ ही ये सभी जानकारी भी दे।
और अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कैसी लगी ये जानकारी। धन्यवाद।